अभी हम कर रहे हैं 8th Class के लिए मैथमेटिक्स। ये चैप्टर नंबर 14 FACTORISATION, और इस चैप्टर के अंदर ट्राई दीज है दिस वन, फैक्टराइज करना है। Factorise twelve x plus thirty six and so on, ये दो सम और है, हमें FACTORISATION करना है। FACTORISATION का मतलब है कि हमें इनको इसके मल्टी जो फैक्टर्स है वो लिखने हैं। जैसे कि मान लिया अभी ये try these on page 219, जैसे मान लिया कि, अ, 15 है तो इसकी FACTORISATION करें तो इसको हम लिखेंगे थ्री मल्टीप्लाई फाइव, मल्टीपल, अ, मल्टीप्लाई करने पर जो आता है यानी कि इसके फैक्टर्स है उनकी मल्टीप्लिकेशन करेंगे जितने हो सकते हैं। अब नेक्स्ट जैसे 20 है, 20 की प्राइम FACTORISATION हम करते हैं तो क्या होता है, टू मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई फाइव, ये प्राइम FACTORISATION हो गई इसकी। इसी तरीके से अब हम FACTORISATION करेंगे इस ट्राई दीज के अंदर, लेकिन यहाँ वेरिएबल्स का इस्तेमाल हुआ है ट्वेल्व एक्स प्लस थर्टी सिक्स। तो आप क्या करेंगे, 12 की जो फै-, जो फैक्टर्स है वो सारे लिखोगे। 12 की प्राइम FACTORISATION ऐसे करते हैं जब टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, तो टू की पावर टू, दो बार आ रहा है ये टू, टू की पावर टू एंड थ्री, साथ में ये एक्स, ठीक है। इसको सोल्व करें तो वापसी हमें ट्वेल्व एक्स मिल जाएगा। टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व एक्स। थर्टी सिक्स की करें तो इसके साथ एक थ्री और आ गया, मतलब इसके ऊपर थर्टी सिक्स अगर होता तो थ्री से करते हैं हम इसको, तो थ्री ट्वेल्व जा, तो थ्री दो बार आएगा इसके अंदर, टू भी दो बार है। क्लियर है। अब इनमें जो कॉमन आ रहा है, कॉमन देखिए एक तो टू आ रहा है, ठीक है, एक थ्री आ रहा है और कोई नहीं है। अब इन दोनों के अंदर जो सबसे छोटी पावर होगी आप वो बाहर निकालेंगे। दोनों में सबसे छोटी पावर क्या है, टू, दोनों ही टू है तो टू ही हो गई, टू रेस्ट पावर टू और थ्री और की पावर यहाँ पे वन है, ये टू है तो कम वाला वन है तो थ्री बाहर निकाल लिया। अब आपको करना है two raised power two multiply three multiply x plus two raised power two multiply three की पावर टू, डिवाइड करना है इसी से, टू टू जा फोर, <coughs> मैं ये ऐसा इसलिए करवा रहा हूँ क्योंकि कई बार बच्चों को समझ में नहीं आता कि इसको कैसे करते हैं। जब आप एक बार इस तरीके से प्रैक्टिस कर लेंगे ना तो आपको क्लैरिटी हो जाएगी, फिर आप डायरेक्टली ट्वेल्व कॉमन निकाल देंगे या जो कॉमन निकलता है वो डायरेक्टली निकाल दोगे। एक बार ये समझ लो कि ये क्या चीज़ होती है। अब टू रेस्ट टू से टू रेस्ट टू कट गया, थ्री से ये थ्री कट गया, टू रेस्ट टू से टू रेस्ट टू कट गया और एक ये थ्री रह गया यहाँ पर। तो टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और यहाँ पर बचा एक्स और यहाँ पर बचा एक थ्री, क्योंकि दो थ्री की पावर टू है, यहाँ थ्री है। डन, ये हुई इसकी FACTORISATION. क्लियर है। इसी तरीके से नेक्स्ट वाला पार्ट है वो करेंगे। ट्वेंटी टू वाई माइनस में thirty three Z. Twenty two का मतलब हुआ two multiply eleven multiply Y, three multiply eleven multiply Z. दोनों के अंदर ये इलेवन है, ये आ रहा है और कुछ कॉमन नहीं है, तो इलेवन बाहर निकाल लिया, अंदर two into eleven into Y, eleven से डिवाइड करेंगे, जो कॉमन निकाला है वो इसी से डिवाइड करेंगे। Three multiply eleven multiply Z eleven, इधर हमने ये कॉमन निकाला था तो इसी से हमने डिवाइड किया था। इसी तरह यहाँ पर भी इलेवन कॉमन निकाला है तो इलेवन से ही डिवाइड करेंगे, इलेवन से ये इलेवन कट गया, इलेवन से इलेवन कट गया, तो अंदर क्या क्या बचा, टू वाई और माइनस का थ्री जेड माइनस बचा और ये थ्री जेड बचा। क्लियर है आंसर। अब third part, fourteen P Q plus thirty five P Q R, power one है समझ लीजिए ये। तो फोर्टीन का मतलब हुआ two multiply seven P one Q one, thirty five का मतलब हुआ फाइव सेवन जार thirty five, P one Q one and R one. Seven common निकाला दोनों में, देखो एक तो सेवन आ रहा है ये वाला, एक पी आ रहा है और एक क्यू आ रहा है, तो सेवन पी क्यू हमने कॉमन निकाल लिया और ये जो चीज़ है बच गई जो, वो चीज़ हम डायरेक्टली लिख सकते हैं।
नहीं तो अगर नहीं आ रहा है तो आप ऐसे कर लीजिए। पी क्यू से पी क्यू गया, सेवन और था, सेवन से सेवन चला गया, सेवन से सेवन चला गया। सेवन पी क्यू निकालने के बाद अब आप डायरेक्टली देखिए, फोर्टीन में से सेवन निकाल लिया तो कितना बचा, टू बचा। पी क्यू के अंदर से पी क्यू निकाल लिया तो सिर्फ पी क्यू निकल गया, तो अब सिर्फ टू बचा है यहाँ पर। और यहाँ पर थर्टी फाइव में से सेवन बाहर निकाल लिया तो बचा फाइव, और पी क्यू निकालने के बाद यहाँ बचा आर। अगर और तरीके से इसे लिखना चाहें तो फाइव आर प्लस टू, और वैसे यहाँ पर यहाँ से इस तरीके से करना चाहें तो फाइव और आर ये दो बचे हैं, यहाँ पर टू बचा है सिर्फ, five R plus two. Clear है, ये आपका आंसर हो गया। तो अभी अच्छे से देख लीजिए, ट्राई दीज के अंदर जो इसका पार्ट है पूरा, first, second and third. Summary अगर की जाए इसकी तो सिंपल सी बात है कि आप इसमें जो कॉमन निकलता है वो निकाल दीजिए, twelve x plus thirty six. इन दोनों में एक तो ट्वेल्व ही आ रहा है, ट्वेल्व है सिर्फ और कुछ नहीं कॉमन आ रहा, तो ट्वेल्व बाहर निकालने के बाद इसके अंदर बचा एक्स और इसमें बचा थ्री। नहीं तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं, जब बड़ी वैल्यू आती है तब थोड़ी सी कन्फ्यूजन होती होगी बच्चों को, जिसकी वजह से उनको फिर इस तरीके से करवाया जाता है कि भाई वो गलती ना करे, और एक बार समझने के बाद जब क्लियरली हो जाए, पॉइंट्स क्लियर हो जाए, तो फिर आप डायरेक्टली इसको ऐसे निकाल सकते हो। ठीक है, और बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्राई दीज के साथ, जो कि है नहीं है, हम्म, ये रहा, ये करेंगे, डिवाइड ही करना है, जैसे ये डिवीजन यहाँ की है वही डिवीजन वहाँ करेंगे। Okay bye.